आज के इस वीडियो में हम लोग एक calculator बनाने वाले हैं HTML, CSS और JavaScript की मिरसे आप लोग देखेंगे कि एक calculator जैसी simple utility को HTML, CSS, JavaScript में किस तरह से बनाया जाता है और आप लोग ये भी समझेंगे कि किस तरह से इस calculator की designing हम लोग करेंगे सारे buttons को और skeleton को बनाने के बाद हम eventually ये देखेंगे कि जब भी कोई user calculate करना चाता है इस calculator की साहता से तो कौन सा JavaScript logic रन होगा किस तरह से हम लोग reset करेंगे अगर किसी ने गलत command कोई चला देगी कोशिश करी calculator में तब क्या होगा ये सारा logic हम लोग JavaScript की साहता से लिखेंगे यहाँ पर मैं कुछ अलग करते हुए raplet की साहता लेना चाता हूँ raplet को use करने का एक सबसे बड़ा reason यहाँ पर यह है कि आप लोगों को on the cloud एक IDE देखने को मिलती है raplet में जो कि आप लोग fork कर सकते हैं और वहाँ से उसमें improvements चालू कर सकते हैं अब अगर मैं आप लोगों को code VS code में लिख कर दूँगा तो होगा यह कि आप लोग को पहले code copy करना पड़ेगा फिर development environment बनाना पड़ेगा फिर सकोग चलाना पड़ेगा raplet की साहता से यहाँ पर होगा क्या कि आप लोग directly on the go run कर सकते हो code को अपने on the cloud हम चलेंगे अब computer screen में और देखेंगे किस तरह से हम लोग एक नई रैपल बनाएंगे raplet पर और उसके बाद इस calculator को using HTML, CSS and JavaScript हम लोग finish करेंगे so guys यहाँ पर मैं आच चुका हूँ अपनी computer screen के अंदर और raplet के अंदर मैं हूँ अपने console के अंदर आप लोग description में दिए होई links रैपले अगांट अपना बना ले हो और उसके बाद आप लोग इस पेच पर आ जाएंगे एक बर आपने login कर लिया तो तो यहाँ पर मैं जल्दी से क्या करूँगा माई रैपल में जाओंगा और यहाँ पर वो सारी रैपल्स में जाएंगी जो कि मैंने बनाई हुई हैं तो किसी भी एक नई रैपल को बनाने के लिए आप लोग यहाँ पर templates में जाओ और templates में जाने के बाद आप लोग यह HTML CSS JS जो लिखा हुआ है इस template को चुन लो क्योंकि हम लोग अभी बनाने वाले हैं HTML CSS तो मैं आपर लिखूंगा calculator using html css jse यह मेरी रैपल का नाम है इसको मैं obviously public रखूंगा आप लोगो के देखने के लिए और यह create हो चुकी है और आप लोग देखो यहाँ पर कि जब आप रैपल बनाते हो ना तो यह थोड़ा सा time लेके और उसके बाद initialize हो जाती है ठीक है अ जैसे कि मैं आप लोग को अगर दिखा हूं तो यहाँ पर आप लोग जैसे लिखते हो hello world and I am Harry मान लो लिखा मैंने ठीक है यह मैंने किया और run पे क्लिक किया तो आप लोग देखो यहाँ पर क्या होगा कि यह hello world and I am Harry मुझे दिखा रहा है ठीक है अब एक बहुत और आप ल इंगाल भी सकते हो इस तरह से अभी के लिए मैंने इसको एकदम extreme right पर बंद कर दिया है ठीक है अब font size थोड़ा बढ़ा लेता हूं आप लोगों के देखने के लिए वैसे तो मैं 100% ही prefer करता हूं लेकिन बढ़े भी बढ़ा लेता हूं ठीक है अब हमारे पास यहाँ पर ए अपनी index.html को खोल लेता हूं पहले मैं क्या करूंगा इसको copy करूंगा और copy करने के बाद इस line को यहाँ पर लाओंगा और utils.css.css यहाँ पर लिख दूँगा ठीक है तो यह भी एक style sheet है अब मैं क्या करूंगा यहाँ पर लिखूंगा h1 ठीक है h1 लिखने के बाद मैं मैं यहाँ पर लिखूंगा calculator, calculator using html css and javascript ठीक है यहाँ पर लिख दिया html css javascript अब यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग एक div बनाएंगे और इसमें class जडालेंगे और class is equal to क्या होगी class is equal to यहाँ पर मैं लिखूंगा my account container लिखता हूं ठीक है और यह लिखने के बाद इस तो मैं लिखूंगा यहाँ पर div और क्लास is equal to मैं लिख दिया और यहाँ पर इस div को मैं बन बही करना चाहोंगा ठीक है तो मैं यहाँ इस div को बंद कर देता ह wtf мо self कर अब भी मैं अगर आप लोग को यहाँ पर टिखाऊ हूं रिलोड करूं स्थित क्यों चा जारी मैंने स् इसलिए दिखा रहा है तो मेरा यह जो calculator using html csn javascript है यह ऐसे आ गया ठीक है लेगर obviously मैं इसमें यह नहीं लिखना चाहूँगा मैं आप एक काम करूँगा कि कुछ ऐसे लिखूँगा welcome to calculate me ठीक है कुछ इस तरह से लिखूँगा अब मैं आपको कुछ classes डालना चाहूँगा और वो है class is equal to center ठीक है class is equal to center डालूँगा और center क्या है अब आप कहोगे utils.css के अंदर मैं एक class डालूँगा text center ठीक है यह मेरी utility class होने वाली है जिसमें मैं क्या करूँगा text align जो होगा मेरा उसको कर दूँगा center ठीक है कुछ इस तरह से और यहाँ पर obviously center हटाके text center लिखूँगा और अभी यहाँ पर अगर मैं इसको reload करूँ तो यह देखो center पर नहीं आया यह कैसा मजा के मैंने लिखा h1 class is equal to text center और style.css text center यहाँ पर dot लगाना पड़ेगा यार ठीक है तो इसको मैं reload करूँगा अभी तो यह center पर आगे ठीक है welcome to calculate me बहुत ही बढ़िया ठीक है अभी जो box है न मेरा जो मैंने या पर बनाया है यह row बनाये container है जो मेरा इसमें मैं क्या करूँगा कि इस container के अंदर के सारी चीज़ icker करूँगा लेकिन उससे अंदर में क्या करूँगा में आपर लिखोंगा div class is equal to कि मैं आपड़र लिख दूँगा let us say button ठीक है एक class is equal to button लिख दूँगा और कॉपी करने के बाद मैं आप 1-2-3 लिखूंगा ठीक है 1-2-3 मैं काम करता हूं यार नेट पर लिखता हूं कालकुलेटर क्योंकि मैं देखना चाहता हूं क्या-क्या चीजे होती है इमेजस पर जाओंगा एक basic calculator में कौन-कौन से buttons होते हैं यह देखना चाहूंगा बस और यहांपर 4 रोज मुझे देखने को मिल रही है AC plus minus percent divide और यह सारी चीजे मुझे देखने को मिल रही है बहुत बड़ी है ठीक है तो क्या करेंगे न हम लोग 4 रोजी बनाएंगे एक नहीं बनाएंगे तो मैं आपर क्या करूंगा 123 इस तरह से नहीं लिखूंगा मैं इस image को आधार लेकर और काम करूंगा ठीक है तो मैं यहां पर लिखूंगा 123 नहीं लिखूंगा 789 7 लिखूंगा 8 लिखूंगा फिर यहां पर 9 लिखूंगा और इसके बाद multiply लिखूंगा ठीक है जो मैं exactly विल्गुल ऐसा बना रहा हू ठीक है आप लोग अपनी मर्जी से बना सकते हूं यहां सचा हो रिलोड करूंगा इसको और यहां पर देखूंगा 789 X आ गया ठीक है जो कि बहुत अच्छी चीज है ठीक है control C करा यहां पर एक दूसरी रो ठीक है class is equal to button और यहां पर एक काम करते हैं अभी के लिखूंग से रहें देता हूं और यहां मैं एक utility class डालूंगा और वह है bg red ठीक है अब आपको यार bg red red are you serious yes I am serious red क्यों red क्यों क्यों कि यार मैं देखना चाता हूं बस की मेरा जो यहां पर अभी दिख रहा है यह container कैसा होने वाला है ठीक है तो background में आपर red कर दूँगा ठीक है तो background red क सेव कर दिया मैंने reload करूंगा और यहां पर background red हो जाएगा मुझे सब कुछ center करना है तो मैं करूंगा क्या इसके अंदर mx auto नाम की utility class बनाऊंगा ठीक है तो mx auto नाम की utility class बनाऊंगा यहां पर तो यहां पर मैंने mx auto कर दिया ठीक है जैसे कि आप देख सकते हूं और इसको रिलोड करते है center पर आया कि नहीं आया नहीं आया center पर तो एक काम करेंगा यहां पर inspect करेंगे इस चीज़ को देखेंगे यह center पर क्यों नहीं आया center पर चाहिए था तो मैं यहां पर क्या करूंगा यह करने के बाद तो यहां पर करेंगे क्या ना मैं बताता हूं क्या करेंगे जो मेरा यह mx auto है ना इसी में मैं एक चीज़ और करूंगा mw और 20 कर दूंगा ठीक है mw 20 का है एक utility class होगी जो की max width को 20 कर देगे ठीक है तो mw 20 यहां पर करूंगा और यहां पर मैं लिख दूंगा max width max width येस ही क्या हो रहा है max width 20 bw ठीक है save किया और यहां पर इसको मैं reload करूंगा और यहां पर मैंने mx CA कर दिया अहां ठीक है बढ़िया अब हो गया काम मेरा ठीक है तो अगर मैं ऐसा करूंगा तो यह buttons मेरे थोड़े ऐसे आ जा रहे हैं तो मैं क्या करूंगा इसकी max width थोड़ा सा बढ़ाओंगा ठीक है 30 bw ठीक है और यह कर दूंगा और मैं इसको जैसे ही ऐसे करूंगा तो यह 30 bw क्या मैंने save नहीं किया मैंने save किया reload किया अब हो गया ठीक है और obviously मैं क्या करूंगा कि यह जो मेरे class is equal to row है ना in fact इसके अंदर का जो button है class is equal to button जो है ना इसमें पैडिंग दूंगा 20 pixels की ठीक है थोड़े बड़े होने चाहिए बटन दीखना तो जीने calculator है ठीक है तो क्या क करेंगे पैडिंग 20 pixels कर देंगे कहां पर style.css में और मैं आपर लिखूंगा dot button और यहां पर पैडिंग लिख देंगे 20 pixels ठीक है reload दरूंगा और सारे buttons की padding जो है बढ़ जाएगी और obviously मारा layout भी खराब होचेगा MW20 को मुझे क्या करना पड़ेगा मैं जरा इसको कुछ ऐसे कर देता हूँ ठीक है और यहां पर आप लोग देखो MW20 करने से यहां पर आ गया ठीक है लेकिन कितना बढ़िया होता अगर container ज कि अब चक्कर में बिल्कुल नी पढ़ना जाता में FlexBox use कर लूंगा खीक है कोई बात निमेs अब मुझे यह सब चकर में पढ़ना ही निए कांग ही मेरी utils.css मुझे Max 3010 में 20ijn को चकर पढ़ना ही नहीं margin auto रख लेकिन मुझे पढ़ना ही नियहन सब चीजों के चकर में मेरे साब से इतना करता हूँ पहले फिर देखोंगा क्या करना है तो utils में दो utility classes add की जाएंगी सबसे पहले तो एक dot flex करूँगा ठीक है और इसके बाद मैं करूँगा dot flex call ठीक है simple सी चीज है मतलब कुछ जादा मैंने rocket science करी नहीं है आप बता दूँ आप लोगो पहली मैं आप फ्लेक्स डिरेक्शन जो है flex direction column कर दूँगा ठीक है और यहां पर display flex कर दूँगा ठीक है display क्या करूँगा flex कर दूँगा flat नहीं है flex ठीक है और यह करने के बाद मैं reload करूँगा और जैसे ही मैं इसको reload करूँगा align item center अगर इसमें लगा दूगा तो इस center में आ जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया हो जाएगा हिसाब किताब मेरा तो मैं क्या करूँगा जो मेरा container है उसमें align item center लगा दूगा यहां मैं यहां से भी कर सकता हूं ठीक है styles.css लेकिन अभी मैं क्या करूँगा item center नाम से class बनाऊँगा और पता है क्या होता है utility classes बनाने का फाइदा क्या होता है अब इसको reuse कर सकते हो ठीक है reuse कर सकते हो बिल्कुल ठीक है तो मैं क्या करूँगा align items इसको अपना लिया होगा मैंने class actually लगाई नहीं फिर अपना ले गई जैसे लगाऊंगा इंडिक्स.html के अंदर जाऊंगा और यहां पर इसको डिखेगा कि इसके अंदर क्यों नहीं यार कंटेनर में लगाया था मैंने आइटम से इंटर हाल लग गया ठीक है तो यह हो गया obviously rows जो है मेरी उनमें थोड़ा बहुत gap देना चाहूंगा तो जो मेरी row है उसमें obviously मैं क्या करूंगा dot row जो class है मेरी उसमें मैं margin देना जाऊंगा top bottom से 12 pixel left right से तो मैंने अल्रेड़ी देही रखी है top bottom से इतनी margin थोड़ी कम तो नहीं हो गई ज्यादा हो गई गया पता नहीं आठ जीरो करके देखता हूं शायद थोड़ा बहुत change आए ठीक है वैसे कोई ज्यादा उतना भी मतलब बुरा नहीं है ठीक है तो एक चीज़ और करना चाहूंगा या जो बटन में मैं एक margin रखना चाहूंगा जो मेरे buttons है उनमें left right में margin रखना चाहूंगा ठीक है तो कितनी रखोंगा top button में 0 रखोंगा त्री pixels रखके देखता हूं जो gap है वो कमसे कम uniform तो रहा या ठीक है अब थोड़ा बड़िया लग रहा है अब यह जो buttons है थोड़े से उतरे अच्छे भी नहीं लग रहे है ठीक है तो button को थोड़ा सा खुबसूरती देनी पड़ेगी ठीक है तो मैं काम करूंगा इसमें सब इतना करने के पार अगर मैं अपनी रापल देखो थोड़ा बड़िया लगा calculator ऐसा भी नहीं है कि इससे बड़िया calculator आपने जिंदेगी में नहीं देखा ऐसा भी नहीं कह रहा हूं मैं लेकिन हाँ थोड़ा बड़िया लगा ठीक है एक चीज और button मैं करना चाहूंगा वो ह इस तरह से आप लोग को दिखेगा एक बहुत important चीज जो कि मुझे बनानी एक container के अंदर वो है मैं आपर एक row class बनाऊंगा div class is equal to row ठीक है और ये करने के बाद मैं इसके अंदर क्या करूंगा आप लोग को बताता हूं मैं इसके अंदर एक input tag डालूंगा ठीक है और एक input tag दालने के बाद input class is equal to मैं क्या लिखूंगा input ठीक है सिर्फ input लिखूंगा और type is equal to role is type is equal to text ठीक है type is equal to text और उसके बाद ये कर दूँगा मैं कुछ इस तरह से ठीक है अब देखता हूं यह कैसा दिख रहा है रिलोड करूंगा जैसे ही देखो यहां पर एक input मेरा आ गया लेकिन इसके left right पर थोड़ी बहुत मुझे margin padding की देखने को मिल रही है तो मैं अगर row में जाओं तो इसकी जो width है इसमें actually padding है ठीक है तो मैं क्या करूंगा जो मेरी .row का input है मैं अपनी style css में जाओंगा जो मेर dot row का input है ठीक है dot row के अंदर जो input है उसमें मैं margin zero ठीक है margin zero कर दूँगा सबसे पहले तो और उसके बाद क्या करूंगा padding zero कर दूँगा ठीक है padding zero मैं कर दूँगा यहाँ पर save कर दूँगा इसको और reload करूँगा जैसे ही इसमें कुछ नहीं हुआ है इसको कोई फरकी नहीं पड़ा margin zero padding zero करने से तो हो क्या रहा है यह भी हम देख लेते हैं यहाँ पर margin zero मैंने करी padding zero कर दी मैंने आपर अगर मैं इस padding को बढ़ा हूँ थोड़ा सा तो यह थोड़ा weight तो ले रहा है लेकिन अभी के लिए वैसे मेरा ठीक भी लग रहा है मैं अभी अभी के लिए इसको ऐसे ही रहने दूँगा इसके अंदर कुछ भी मैं type करूँ और result compute कर पाऊं बस अभी के लिए मेरा goal इतन ही होना चाहिए बीजी red अटाता हूँ यार या से थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है बीजी red जो मैंने लिखा हुआ इसको मैं हटा दूँगा कहा गया मेरा बीजी red मैं नीचे scroll करूँगा मेरा container में मैंने बीजी red डाला था तो मैं इसको या से अटा दूँगा ठीक है इसको मैं अटा या save करूँगा reload करूँगा या पर और यह जो red यह हट जाएगा ठीक है welcome to calculate में आ गया है यहाँ पर इसको थोड़ा बहुत बढ़ा करेंगे तो एक काम करते हैं जो यह input इसके इंदर padding भी देते हैं ठीक है तो padding थोड़ी बहुत देते हैं और इस padding को नहीं यहीं से inspect करके set क करना चाहूँगा ठीक है तो top bottom से थोड़ी बहुत padding देना चाहूँगा इतना बड़ा ठीक है लेगे left right से थोड़ी जादा padding देना चाहूँगा ठीक है इतनी padding देना चाहूँगा फिर अकर मैंने वालो यह कर भी दिया तो क्या यह responsive रहेगा एक को एक चेक देना चाहता हू responsive हा रहेगा ठीक है मैंने देख लिया इसके बाद मैं कहूँगा border two pixels solid black ठीक है और border radius border radius कितनी होगी 9 pixels 9 pixels रखता हूँ मैं लेकिन थोड़ी कम रखूँगा इसमें 9 pixels नहीं रखूँगा ठीक है और थोड़ा सा length में मैं margin बढ़ाना चाहूँगा पता है यहां से करने का सब्स इसे दिखने वाली प्रीव्यू अगयरा सब सामने आपके ठीक है तो यह 11 pixels हो गया इसको थोड़ा बड़ा कर लिया चोड़ा कर लेता हूं 10 कर लेता हूं ठीक है बढ़िया बहुती सुंदर अती सुंदर copy करो इसको ठीक है copy करने के बाद हम obviously इसको अपनी यहां पर लेकर पेस्ट करेंगे save करेंगे और save करके हम लोग यहां पर क्या करेंगे simply इसको reload कर लेंगे ठीक है ऐसे और हां यार हमारा front end design हो चुका है क्या यह responsive है absolutely yes it is responsive आप चाहो तो 10 चीज़े कर सकते हो इसमें अब ठीक है अगर मैं इसको iPhone में आप लोग को दिखा हूं तो यह ऐसा दि ठीक है और भी करी देते कर लो में और कर दिया में difference होता है तो मैं कर दिया के दाएरे में रहना चाहता हूं इस style को select करूँगा सबसे पहले और इस style को select करने के बाद यहां मैं remove all करता हूं पहले फिर style को select करूँगा और यह link है यह import है import कर लेते हैं ठीक है style.css में import करेंगे इसलिए style tag की ज़रूरत नहीं है copy किया मैंने इसको और अपने wraplet के अंदर style.css में इसको paste कर दिया ठीक है कर दिया paste मैंने अब मुझे जहां भी font family change करनी है रोबोटो करनी है या Ubuntu करनी है वो मैं कर सकता हूं ठीक है वो मैं आराम से कर सकता हूं तो मैं आपको दिखाता हूं यहां पर मैं अगर h1 के अंदर in fact मैं सब की font ही कर दूंगा रोबोटो ठीक है देखूं कैसा लग रहा है यार बढ़िया लग रहा है यार मजा आ गया ठीक है तो welcome to calculate me और यह calculator अभी जो font है वो देखके भी लग रहा है कि हाँ calculator है कुछ होने वाला है मजा आने वाला है अब जो अब से important चीज है वो है इसका font size इसके font size को थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा यार चुकि ऐसे तो अच्छा लग नहीं रहा है तो अगर मैं आपर font size में चाहूं और इसको 2 रेम कर दूं तो यह कुछ जादा ही हद से बढ़ा हो गया है ठीक है तो अगर मैं इसकी padding को हटा दूं अभी और इसकी margin के साथ कुछ करूं अगर मैं मैं पस यहाँ पर देखना जाता हूं कि यह चल क्या रहा है ठीक है तो एक काम करते हैं सबसे पहले तो font को pixel में रखते हैं ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे कि इस input के अंदर font size जो है उसको रख देंगे let us say 34 से कि यह ठीक ठाक दिख रहा है ठीक है थोड़ा सा बाहर भी निकल जाए ना तो design में कोई issue नहीं है ठीक है लेकिन उसके बाद भी अगर आप लुक चाहते हो इन ना दिखे तो छोटा कर लो इसको कोई दिक्कत नहीं है ठीक है इतना छोटा कर लो इसको कि कुछ भी type करो तो आपर दीक है तो अभी मैंने font size 20 pixels का कर दिया नहीं भी करो ना तो अभी कोई दिक्कत नहीं है मुझे वो design में ठीक लग रहा था ठीक है चलो यार यह तो हो गया अब हम यह चाहते है कि कोई भी इंसान इसमें कुछ भी punch करे तो actual में calculate हो ठीक है तो यहाँ पर अगर हम देख लेटाइ operation किया यहाँ पर मैं चाहूंगा कि divide operation हो जाए ठीक है तो मैं slash लगा दूँगा और इसके बाद यहां पर 456 slash के बाद मैं क्या चाहूंगा 1,2,3,1,2,3 प्लस ठीक है और यह करने के बाद मैं यहाँ पर चाहूंगा एक तो 0 आजाएगा और एक dot आजाएगा और ए एक equals to आजाएगा ठीक है एक zero आजाएगा एक dot आजाएगा एक equals to आजाएगा और एक percent आजाएगा ठीक है देखते हैं कैसा लग रहा है ठीक है देखो मेरा calculator थोड़ा different भी हो सकता है कोई उसमें ऐसे hard and fast rule follow करने वाली बात नहीं है ठीक है यार यह सही लग रहा है भी ठीक है मैं नहीं चेड़ना चाता है इसको बिल्कुल भी समाइनस तो ही नहीं है इसको माइनस माइनस भी रख देते हैं एक काम करते है percent की जगा माइनस कर देते हैं अगर आप calculator भी यूज करते हैं जो हमने खुद बनाए है ठीक है तो यहां पर देखो welcome to calculate me और यहां पर सब कुछ लिख कर आगे अब मैं चाहूंगा इन buttons पर कोई भी क्लिक करें अगर तो यहां पर हमारी string है यह concatenate हो जाए और equals to पर क्लिक करें तो evaluate हो जाए तो इसका logic जो होने वाल है तो मैं जल्दी लिख रहा हूं सबसे बेल तो मैं क्या करूंगा एक string बनाऊंगा ठीक है मैं कहूंगा let string is equal to blank ठीक है यह मेरी blank string रहेगी क्योंकि इस blank string के अंदर initial कुछ भी नहीं रहेगा ठीक है तो यह string मेरी यहां पर जो भी चीज है वो है ठीक है तो मैं आपर क्या कर करो मैं इसमें इवेंट लेसंडर किस तरह से लगा हों तो सारे बटन में इवेंट लेसंडर में लगाना चाहता हूं ठीक है तो उसके लिए मुझे करना पदेगा buttons बनाना पदेगा buttons equal to document.queryselectorall और query select all क्या करता है सारे के सारी select कर लेता है जिनकी class button है तो dot button लिख दूगा तो मैं जिन जिनकी class button है उनको select कर लेगा ठीक है अब मैं क्या करूँगा array.from यानि की इन buttons से एक array बनाओ और उस पर लगाओ एक for each और for each क्या करता है for each एक इस तरह से आप लोग इसको एक arrow function दे सकते हो यहाँ पर item हो जाएगा मैं item ना लिख कर button लिखना prefer करूँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा button dot add event listener वो event listener क्या होगा वो click होगा ठीक है और जैसी click करे कोई तो एक arrow function में चलाना चाहूँगा कुछ इस तरह से ठीक है और यहाँ पर click करने के बाद क्या होना चाहिए यह event है यह मैंने आप लिख दिया मैं आप लिखूँगा console dot log e dot target ठीक है अभी इतने से start करते हैं ठीक है तो सारे buttons में एक event listener लगना चाहिए reload करूँगा इसको मैं और right click करके inspect करूँगा console पर आऊँगा one मैंने click किया तो यह वाले button यहाँ पर मुझे मिल गया ठीक है अब मैं क्या करूँगा अब आप देखना मैं क्या करूँगा मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि लिखूँगा string is equal to string plus यानि कि मैं add करूँगा इसमें क्या add करूँगा string plus e.target.innerHTML ठीक है अब देखना आप लोग क्या होगा मैं इसको reload करूँगा 5 मैंने यहाँ पर किया 5 मैंने यहाँ पर किया यहाँ पर 5 आना चाहिए तो हुआ गया यहाँ यहाँ पर जो value है उसको मैं क्या कर दूँगा string कर दूँगा ठीक है तो अब होगा क्या कि जैसे ही मैं 5 प्रेस करूँगा यहाँ पर 5 आ जाएगा multiply करूँगा यहाँ पर x आ जाएगा और फिट 3 करूँगा तो यहाँ पर यहाँ आ जाएगा equals to equals to equals अगर किसी ने equal पर click किया है तब तो क्या करूँ कि उसको evaluate कर दो expression को ठीक है तो मैं क्या करूँगा मैं लिखूँगा string is equal to eval string ठीक है कुछ इस तरह से कर दूँगा eval string अब eval क्या होता है वो भी आपको बताऊँगा अभी लेकिन अभी के लिए आप लग इतना लिखो string is equal to eval string और यह चीज हम copy करेंगे कि जो input है इसमें string आ जाए ठीक है और जो c होगा यहापर मुझे एक c भी बनाना चीज जो कि clear करेगा इस चीज को तो वो भी मैं बनाऊँगा ठीक है लेकिन अभी के लिए मैं क्या करूँगा इसको reload करूँगा और आपको दिखाऊँगा 8 multiply by 9 is equal to मैंने किया तो भी बताता हूँ आपको क्या हुआ actually मुझे x को star बनाना पड़ेगा जो कि multiply नहीं मैं यहाँ पर operator directly लिखूँगा ठीक है तो जहाँ मैं एक्स लिगा आप मैं star लिखूँगा ठीक है आप चाहें तो logic यूज करके जावा स्क्रिप्ट का इसको ऐसा बना सकते हैं कि यहाँ पर x दिखाएगा लेकिन add star होगा ठीक है वो भी आपको बता दूगा मैं कैसे करना है तो 8 multiply by 9 is equal to मैंने किया 72 is equal to आ ठीक है तो यह end में is equal to क्यों है इसको मैं मुले ठीक करना पड़ेगा वो इसलिए आए क्योंकि यह जो हमारी script.jss के अंदर यह logic तो run कर रहा है मैं नहीं चाहता है नीचे वाला logic run करें इसलिए मैं क्या करूँगा else के अंदर क्या करूँगा यह कुछ इस तरह से डालूँगा ठीक है तो क्या होगा कि यह तो यह run होगा यह run होगा जब equals to कोई क्लिक करेगा तो यह run होगा वरना यह वाला code run होगा ठीक है तो अभी देख लेदे हैं हमारा calculator कैसा चल रहा है ठीक है तो मैं अब लिखूँगा 8 multiplied by 6 is equal to 48 बहुत बढ़ी है बहुत ही बढ़ी है ठीक है अब मैं चाहता हम यह clear हो जाए clear कैसे करूँ ठीक है और क्या चीज़ी होती है calculator में % ठीक है % और इसके बाद और क्या बना सकते हैं प्लस माइनस हो गया डिवाइड हो गया प्लस हो गया माइनस हो गया माइनस नहीं है नहीं माइनस है टाइम सो गया डिवाइड हो गया और और क्या कर सकते है यार मैं काम करता हूँ 100 का बटन मुरा देता हूँ ठीक है लेकिन मैं काम करूँगा इन सब चीजों को मैं अभी नहीं रखूँगा dot का बटन भी है हमारे पास equals to का भी है क्या कोई ऐसी चीज़ है जो मैं डाल सकता हूँ यहाँ पर plus slash minus क्या करता है मैं अबर ज्यादा चक्कर में नहीं पड़ूँगा m plus m minus लिखकर इसको छुट्टी करूँगा अपनी ठीक है का लिख रहा हूँ मैं भी गलत लिख रहा हूँ क्या नहीं नहीं सही लिख रहा हूँ m plus सबसे पहले m plus फिर m minus अब मुझे इस पूरी रो को रहा shift करना पड़ेगा का shift करना पड़ेगा बताता हूँ मैं इस तो ctrl x करूँगा और इसको add the top ले कर जाओंगा यहाँ पर ठीक है इसकी padding बढ़ा सकता हूँ बट अभी के लिए मैं इसको ऐसे ही रहने दूँगा ठीक है अगर आप चाहो तो इसको ठीक कर सकते हो बट मैं इसको देखना देखता हूँ कि यार quickly अगर में से ठीक हो जाता है तो अच्छी बात है नहीं होता है तो मैं इतना दिमाग इसकी designing मे रखिये इसकी जो width है अगर हम कुछ ऐसा करे 23VW कुछ VW में अगर इसकी width हम रख दे और इसको display flex बना दे ठीक है मैं बस यहाँ पर आप लोग को बता रहा हूँ कैसे करना है और इसके बाद हम align items center कर दे justify content भी center कर दे तो यह कुछ ऐसा दिखे ठीक है जो कि सही है एक तो तो यह किया जा सकता है लेकिन मैं भी यहाँ पर ही देख रहा हूँ कि किस तरह से हम लोग इसको एक line में लेकर आएंगे तो मैं काम करता हूँ justify content space around कर दूँगा तो यह देखो ऐसा आ जाएगा तो आप ऐसे कर सकते हो इसको लेकिन यह यह आपर खराब हो गया इसका responsiveness थी अभी मेरे को बिल्कुल ठीक लगड़ा है एक दम center center पर आप इस button के अंदर की padding वगारा को fix कर सकते हो यह सारे काम कर सकते हो इस button की width को fix कर सकते हो तो इस button की width को शायद अगर हम fix कर दें तो काम बन जाएगा अगर यह चीज आपको ऐसा problem मिल गई तो आपके पास होना चाहिए our solution ठीक है कि कैसे आप लोग इसको solve करोगे तो यह बहुत जरूरी है ठीक है तो मैं 66 pixel कर दिया मैंने button की width को तो मैं इसको copy करूँगा और इसको यहाँ पर ले आउंगा तो एकदम line में आ गया भी तो यहा करना भी आपको आना चाहिए ठीक है सेम चीज इसके लिए भी जाती है input के लिए भी आप इसमें width डाल सकते हो मालो 99 pixel आपने डाली ठीक है 399 आप इसली ठोड़ी कम करना चाहूँगा ठीक है pixel मैं आपने एक बास्ट कर दिया मालो मैंने 296 pixel कर दिया मालो 295 pixel कर दिया अब अ और बड़ा कर दूंगा बढ़े devices में मैं इस input की जो width test को 291 pixel hardcode करके रख दूंगा ठीक है तो कहां गया हमारा input यह रहा हमारा input ठीक है तो हम कुछ इस तरह से कर लें गया तो मैं आप आप लोग कर सकते हो इसमें background लगा सकते हो color change कर सकते हो black and yellow बना सकते हो वह सब आप कर ल इसे मैं copy करूंगा अगर c पर click किया जाए else if else if e.target.innerregisterable is equal to c string is equal to blank ठीक है simple सा logic यार simple सा logic ठीक है simple सा logic ठीक है simple सा logic है reload करो c पर जैसे click करेगा कोई जैसे मालो मैंने कुछ भी लिख दिया है ठीक है c पर कभी click करेगा तो यह आ गया ठीक है अब कभी कभी क्या होता है कि error आ सकता है ठीक है तो आप चाहोगे कि मालो मैंने आपर कुछ इस तरह से लिख दिया ऐसे ठीक है अब मैं is equal to करूं ठीक है तो 6, 3 मालो मैं कुछ ऐसे से करता हूँ फिर ऐसे से करता हूँ equals to मैंने किया तो obviously console में एक error आ रखा है ठीक है तो यह देखो बहुत सारे errors आ गये console में तो आप try catch में score app कर सकते है वो मैं आपके ऊपर छोड़ूँगा ठीक है मैं seeager कि इसको clear कर सकता हूँ आप कभी भी कोई भी काम करता हूँ अब बना सकते हो तो यह चीज में क्या करूंगा कि टूडू में डाल दूगा ठीक है अट टॉप में आप टूडू लिख देता हूँ एक comment लिख दूगा यहाप जावास्क्रिप में और यहाँ पर मैं लिख दूगा टूडू और टूडू लिखने के बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा make m plus m minus and mc functional ठीक है तो मैंने एक basic calculator बनाया और आप लोगों से उमीद रहेगी कि आप लोग यह बनाओगे मुझे नीचे comment में बताना किस किस ने बनाया ठीक है तो यह रहा हमारा basic calculator है खोब मज़ा आया होगा आप लोग को इस को बनाने में और उ description में लिंक पर click कर सकते हो आप सीजे इस रापल पर पहुंच जाओगे लेकिन उससे भी पहले आप लोग को बनाना होगा एक रापलेट अकाउंट तो आप लोग अपना रापलेट अकाउंट बना लेना उसका लिंक भी में description में डाल दूंगा और रापलेट अकाउंट बन मिल जाता है इस पर आप click करोगे account बनाओगे आप इसको अपना एक copy बना सकते हो basically इस calculator का और उसमें experiments कर सकते हो right from here तो आपको code भी मिल जाएगा अगर थोड़ी बहुत tweaking आप लोग करना चाते हो तो कहीं से आपको code लाके अपना environment सेट अप करने की ज़रूद नहीं यह beauty नहींट आइ गई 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 यह वाचे वेड थो चाहिए झाहिए लेगा अग्यास पहल शायच पर वाच पहले जाए नहींक रहाईट अगाई जेविए लुड़ी था लोगडर्ट बहुड़गाई प्रे लोट्वार्ट भी लाट्राट इसक्षर लाटी अग्य